सेम जीमेल पे OTP जा रहा है या कुछ इस तरह से टू मिनी फिल्ड एटेम्ट आ रहा है या फिर कुड़नोट साइन यू इन का ओपसन आ रहा है तो जितना भी ट्राइ कर लें जितना भी वीडियो देख लें जीमेल रिकवर नहीं कर पाएंगे क्योंकि जब तक ये स्टेप को आप रिकवर करना चाहते हैं उसको यहां पर डाल देना है इमेल डालने के बाद यहां पर आपको नेक्स बटन दिखेगा आपको नेक्स बटन पर क्लिक कर देते हैं नेक्स बटन पर क्लिक करने के बाद यहां पर पास्पोर्ट नहीं है तो आपको ट्राइ अनदरावे म यहाँ पर फिर से ट्राइ अगर इस तरह से से लिए पे आपके पर आपके पास दो ही ओपशन है रिकाबर करने का नहीं तो कभी भी आप रिकाबर नहीं कर पाएंगे दूसरा कोई जीमेल डाल लें या तो फिर आपको गूगल टीम से कॉंटेक्ड करना पड़ेगा तो पर देखे Google Coord not Sign in का option आ जाता है तो आगर इस तरह से option आ जाता है तो यहां के बाद आपका रास्ता बंद हो जाता है जिससे आप recover नहीं कर पाते हैं और जितना भी आप try करते रहते हैं लेकिन आपका Gmail recover नहीं हो पाता है तो यहां पर आपको क्या करना है यहां पर नीची जैसे आप review page में click करेंगे यहां पर कुछ इस तरह option आजाएगा तो आपको सबसे उपर में दिखेगा commentary तो आपको यहां पर commentary में click करेंगे तो यहां पर आपको बहुत सरा option दिख जाएगा तो यहां पर आगर आप Gmail recover करना चाहते हैं तो यहां पर आपको दो तरीका से आप Google team को mail कर सकते हैं तो एक एक करके बात करते हैं सबसे उपर में आपको यहां पर दिखेगा highest your account recovery तो यहां पर आपको highest your account recovery में click कर देना है जैसे click करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं आपका एक website खुल के आ जाता है तो यहां पर आपको सबसे उपर में जो लोगों दिख रहा तो यहां पर दिख रहा है रोहित आर तो यहां पर आपको 3.0 दिखेगा आपको 3.0 में क्लिक करना है 3.0 में क्लिक करने के बाद यहां पर आपको रिपोर्ट दिखेगा आपको रिपोर्ट में क्लिक कर देना है जैसे आप report में click करेंगे यहाँ आपको help page में click कर देना है help page में click कर देने के बाद आपके पास कुछ इस तरह से खुल के आ जाएगा तो यहाँ पर आपको select करने का option मिलेगा तो यहाँ पर देख सकते हैं 2 option मिल रहा है तो यहाँ पर आपको नीचे अला में select कर देना है नीच getting है मैं किलिक कर देना है जیसे करें देको में किल्य कर जाएंगे तो यहां पर secondly भैप आपको एक खुलके आजाएगे जिसमें आपको फोंफ़िल करना है तो यहां पर आपको जितना भी यहां पर दिया हुआ है सब आपको भरना है उसके बाद यहां से आप request कर देंगे तो चला जाएगा इस तरह से mail करेंगे तो आप बातर घंटा के अंदर में आपके पास एक mail आ जाएगा और वहां से आप recover कर सकते हैं अब हम लोग चलते हैं दूसरा process की और तो यहां पर हम फिर से आ चुके हैं आप यहा पर सबसे पहले अपना जो problem है उसको सोट में लिखना है किस कारण से आप mail कर रहे हैं उसको यहां पर सोट में लिख देना है उसके बाद यहां पर आपको नीचे पूरा define देना है कि आपका mobile में क्या दिकत है आपका Gmail क्यों recover नहीं हो रहा है पूरा A to Z आपको application की तरह है चलिए हम यहां पर भर के दिखाते हैं तो finally मैं यहां पर टुटा फुटा English में भर लिया हूँ तो आपको भी इसी तरह से कुछ भर लेना है सबसे उपर में आपको सोट में आपका problem लिखना है उसके बाद यहां पर नीचे आपको Google team को application लिखना है जिसमें आपका problem भी ह साथ में मूभाइल नंबर नाम के साथ आपको दे देना है पूरा यहां पर application लिखने के बाद नीचे आ जाना है तो नीची यहां पर आपको दिखे का please select, यहाँ पर आपको please select में click करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको account ascent and recovery इसमें आपको click कर देना है, उसके बाद यहाँ पर आपको next button दिखेगा, आपको next button पर click कर देना है, जैसे next button पर click करेंगे, यहाँ पर फिर से आपको दुबरा एक option खुल के आ जाएगा, उसमें आप आपको सबसूपर आला में ही एकाउंट रिकबरी दिखेगा आपको एकाउंट रिकबरी में ही क्लिक कर देना है एकाउंट रिकबरी में जैसे क्लिक करेंगे आपको फिर से नीचे नेश्ट बटन दिखेगा तो आपको नेश्ट एस्टेप में क्लिक कर देना है नेश्ट एस या laptop computer जो भी है आपको यहाँ पे select कर लेना है तो यहाँ पे मेरा android mobile है तो android को select करते हैं android select करने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगा type 2 complete account recovery step यहाँ पे आपको yes या तो no दोनों में से कोई एक option दिखेगा तो दो option दिखेगा तो यहाँ पे आपको yes में click कर देना है yes में click करने के बाद यहाँ पे आपको next step दिखेगा तो आपको next step में click कर देना है जैसे आप next step में click करेंगे यहाँ पे आपको post का option मिल जाएगा तो यहाँ पे आपको post में click कर देना है जैसे post में click करेंगे google team के पास post हो जाएगा google team के पास चला जाएगा उसके बाद google team के तर जिससे आप Google टीम को mail कर सकते हैं और अपना Gmail recover कर सकते हैं